Study IQ Bank & SSE शुरुआत से सभलता तक और वही चीज को असान करने के लिए Study IQ Presents Counting the Squares and Rectangles और सागर दुआ आपके सामने आ गया है आपका दोस्त आपको यह चीज बताने हैं कि इस टाइप के कोशनों को आपको कैसे डील करना है चलिए स्टुडेंट्स हम लोग करते हैं आज का सेशन स्टार्ट और देखते हैं इस टाइप की फिगर को हमें कैसे काउंट करना होता है इसके अंदर हमें क्या-क्या टाइप की कोशन्स पूछे जाते हैं वह आपके सामने यह रहे Find out the number of only rectangles Find out the number of squares Find out total number of rectangles Same questions यह कोशन्स आपसे पूछे जाएंगे और इन कोशनों को आपको बताना है इस फिगर को देखके चलिए जी हां तो इसको डील करते हैं इस कोशन के अंदर आपको स्कूर्स कितने दिखाई देरे सबसे पहले स्कूर्स को नोटिस करना सर हमें इस फिगर के अंदर स्कूर्स दिखाए देरे यह वाले एक दो टीन चार और एक पूरा कंप्लीट पांच यानि कि सर इस फिगर में नंबर ओव स्कूर्स कितने हैं सर पांच है कोई डाउट नहीं आना चाहिए था इस चीज के अंदर किसी भी स्टूडेंट को चलि आप लोग कैसे गिनेंगे आई यह देखाता हूं मैं सर ओनली रेक्टेंगल हमारे कितने हैं त्यान से देखना सभी एक दो यहां तक सभी को समझ में आ गया दो आगी समझ अब उसके बाद देखेंगे यह वाला सब्सक्राइब लेट रेक्टेंगल स्फासए यह दो बां Boss लो फीर उसके बांद और पार आप्टेंगल सी ऐनको उनको मैं आपको जिनवसर कम게 नो अ चलिए बाकी के rectangle से हमारे कौन गौन से ये वाला अब जैसे यह आपको убगे सर एक तो ये वाला हे एक कीवाला है दो अब इसी लाइन से बीच वाली लाइन है इस लाइन से क्या एक और ढाय। बन जाता है र선 कोशिश करना यह इस वाली फीकर में आपके साब जांपने के कोशिश करना जो यह वाली कुशर है के लाइन गार जो इस आपको यहां पर दे रख रुदोगे थोड़ी सिदर के लिए हइट कर रहों अब इस लाइन की वजह से इस फूरी के केंदर कितने नए rectangles बने हैं आप कहों के सार एक तो ये allecan gonna लुए यह रेक्टेंगल बैना दो और आप बोलों के सार एग यह भीcken ना यहां से लेकर यहां तक सो apologize फि 격ङ रेक्टेंगल थीन नए rectangles बनेंगे overall कितने नए rectangles बनेंगे देखो एक यह वाला rectangle बनेंगे यानिकि एक line से हमारे तीन नए rectangles बनके ready होने वाले हैं सेम यह वाला figure यह वाली line अब यह क्या है इस वाली figure को उसने examiner ने ऐसे घुमा के रखा हुआ है इस line को कितने नए rectangles बन जाएंगे तीन तो overall आपके कितने हो गए 3 3 3 3 बन गई आपके 3 4 12 कितने बन गए नए rectangles सर बारा और और बन गए चार तो आपने पहले से गिन लिए थे चार थे यह बड़े बड़े वाले यह बड़े बड़े वाले देखो आपने इस figure के लिए ये वाला गिना है ये गिना है और एक ये वाला गिना है लेकिन आपने पूरा complete वाला थोड़ी नहीं गिना क्योंकि ये complete वाला आपने इस 4 में अल्री गिन चुके थे तो ये 4 आपको पहले से गिन के रखने है यानि कि 4 तो fixed है ये बारा मैंने आपको गिनना सिखा दिया यानि कि एक नई लाइन से तीन नए रेक्टेंगल बनते हैं तो 4 आप 12 मिलके बन जाता है 16 अपना जो राइट आंसर बन जाएगा वो option number C बन जाएगा total number of rectangles आप से पूछा गया है और आपको हर एक बच्चे को यह पता है कि सर जितने भी squares होते हैं वो rectangles हो सकते हैं यानि कि total के अंदर only rectangles only plus squares यह सब आप add कर देंगे only rectangles और squares को आप add कर लेंगे only कितने थे only थे हमारे सर 16 और हमारे squares कितने थे सर यह थे 5 तो 16 और 5 यानि कि 16 प्लस 5 मिलके बनता है 21 हमारा answer बन जाएगा option number C उमीद करता हूँ आपको ये वाला जो question था वो समझ में आ गया है और आप ready हो अगले टाइप की question के लिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं नया question आपके सामने और जिस भी स्टूडेंट को by chance वो question नहीं समझाया था पिछला वाला तो उनके डाउट अब इस question में और अच्छे से खतम हो जाएंगे चलिए स्टार्ट करते इस question को इस figure के अंदर आप से पूछा गया है कितने number of squares है no no doubt every students know that यहां पे total एक दो तीन चार और एक यह बड़ा वाला पांच square है इसके अंदर हर एक बच्चे को यह बात पहले से पता है only rectangles कैसे गिनने होते हैं आइए मैं बताता हूं सबसे पहले चार बड़े बड़े वाले गिन लीजिए पहले जबिव करके रख दिए एक दो ठीक है उसके बाद 3ीं में और यह जाह तो इतना तो आपने पहले से गिनके रख दिया है यहां पर चार-थन पहली लगा दिए तो फिक्स्ट है यह तो फिक्स्ट है अब उसके बाद आपको क्या करना था उसके बाद आपको क्या करना था आईये मैं उसको बता देता हूं आपको क्या करना है एक लाइन से मैंने अभी अभी बता था एक से कितने new reign rectangles मते हैं आपने बोले सब एक याइग से हमारे तीन नए rectangles बनते हैं सर इसनलाइन से हमारे कितने नए 的hen दुद्धेंगे तीन सब्सक्राइज लाइन कितने बनेंगे सब लाइन से घितने पैंगे देखो यह वाली फिगर आपके सामने है यही लाइन है जिसमें कि यह 20 से ब्रेक है और दो लाइन यहां पर बनी होगी है सपोस्ड करो अगर एक बनाते 9 9 rectangle अब बनाते साय अब इस चाहर को भी हम लोग देख लेते हैं कि यह 4 कि से बनते चलिए सब लोग ध्यान से देखेंगे अगर एग यह तो बीच वाली लाइन हो गई एक लाइन यहापS अब यह यह लाइन आपको मिली यह एग टो पर यह सर एकर यह वाला भी तो बन रहा है इस सर एक तो इस लाइन से हमारे कितने नए रेक्टेंगल बन गए उमीद करता हूं आपको यह बाते समझ में आ गई है जैसी इस लाइन से भी कितने बन जाएंगे और जोड आपको चार उन होंगे जोड दीन अवर् न जोड दीयेगे वह अंसर वह बन जायका अब यह बन गए 24 और इस 24 में आगर आप 5 जोड़ दोगे इस 24 में आगर आप 5 जोड़ दोगे तो आपका अंसर बन जाएगा 29 और यह 29 क्या जाएगा टोटल नंबर फ्रेक्टेंगल यानि कि ऑप्शन नंबर डी उमीद करतो इतनी बाते समझ में आ गई है अगर इतनी बात समझ में आ गई है तो इस फिगर का आंसर कौन बताएगा मेरे को जी हां इस फिगर का आंसर कौन बताएगा मेरे को कि यह बास समझ में आ गई मुझे पूरी पूरी उमीद है कि आपको हलका हलका हलके से मतलग यहां नहीं कि मेरे यहां पर सेंस है कि 70 तो 80 परसंट चीज़े समझ में आ गई है अब जो 10-20 परसंट चीज़े नहीं भी समझ आई है न वह यह वाली फिगर आपका डाउट को क्लि आउनली रेक्टेंगल कितने हैं सर्थ 4 तो हमें दिखाई दे रहे थे बड़े बड़े वाले एक दो और यह बड़ा तीन और एक यह वाला बड़ा चार चार तो हमें पहले से फिक्स्ट है अब इसके अंदर आउनली रेक्टेंगल और जो बन सकते हैं यानिकि यह जो से यहां पहले हैं कितने बनाकर देंगी सार तीन यहां पहले यहां पहुध यां हमें बनाकर देंगी इसार यह अंतनी यह पाउंचु यह वाले कितने हैं 5-ृट सीवफ इसार कि करते दोड़ा थो बस और हमें बता सकते हो आप चलिए मैं आपको बता दे तो यह पाच्वा कैसे बन रहा है आईए मैं यहां पर आपके सामने एक फिगर बना देता हूं यह तो होगी बीच की लाईन यह वली इसको थोड़ी सदे ले क्लिए हैट करले ना इसको दिखना यह एक यह दो और यह थेन ठीख है और मैंने आपको क्या बताना है मुझे आपको बताना है यह तीसरी लाइन जो 5000 बना रिए इस वाली लाइन से पाच कैसे बन सकते हैं नए by दो तो इस लाइन से एक बनेगा सरय वाला दीन है एक लिजुन से और ने का प्लमाला एक तो यह वाला cmk एक दो और यह वाला बन गया तीन है ना और यह वाला बन जाएगा चार यह बन जाएगा चार और इसी लाइन से एक यह वाला भी तो बन जाएगा ओवरॉल कितने बन जाएंगे पांच बन जाएंगे पांच यह देखो पांच बन गया नहीं बन गया पांच राइट तो ऐसे करके यही चीज़ को तो मैंने आपको ट्रिकी फॉर्मेंट में सिखा दिया कि नमबर जैसी जैसी लाइने बढ़ती जाएगी उसमें नमबर आप बढ़ते जो तीन चार पांच बस धियान रगना एक पहली लाइन से बनते तीन अगले से चार फिर उसके बाद पाच फिर उसस 2 3 4 4 कितने 4 4 16 हो गया और 5 कितने 1 2 5 010 हो गया ठीक है तो यह बन जाएगा आपका 6 7 8 यह बन जाएगा 38 तो 38 यहां पर डाल दीजिए 38 में 4 ओर जोड़ेंगे तो यह बन जाएगा 42 हमारा और 42 में अगर मैं 5 जोडता हूं 42 में अगर मैं 5 जोडता हूं तो यह हमारा निकल के आ जाएगा टोटल नमबर और रेक्टेंगल जितने जो की बन जाएगा 47 उमीद करता हूं आपको यह बाते सारी समझ में आ गई है जैसी यह बात समझ में आई तो इसका आंसर मेरे को कौन बताएगा जल्द से जल्द इसका आंसर आपको मेरे को बताना है ठीक है इसका अंसर हम लोग कैसे लाइन हमें बनाकि देंगी इससे बनें पीन किसे बनेंगे adjust ञाहिके इस से बनेंगे चार कि यससे कितने बनेंगे चार इसका से कितने बनेंगे सर पांच और इससे इस से तीन इस से चार तो ओबर ओल इन शब के अंदर आपको सब्सक्राइब करना है तीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टीन-टी तो 35 में चार एड़ कर दिये जाए तो यह बन जाएगा ऑप्शन नमबर भी 39 39 में अगर मैं फाइव एड़ करवा दू तो यह बन जाएगा हमारा आंसर 44 टोटल नमबर फ्रेक्टेंगल उमीद करता हूं आपको यह वाली फिगर भी अच्छे से समझ में आ गई है कि कैसे कैस ची से बताएंगे इसका आंसर ठीक है सभी लोग इसको ट्राइ करेंगे सभी लोग इसको ट्राइगे और अगर आप लोग इसका आंसर में को कमेंट में दे सकते हो कि ठोटल नमबर फ्रेक्टेंगल कितना है मैं आपको यह वाली चीज बता देता हूं कि only rectangle कि कितने है only rectangle इसका होगे चार, इससे बनेंगे नए रेक्टेंगल 3, इससे 4, इससे 5, इससे बनेंगे 3, इससे 4, इससे 5, है ना, और इससे कितने बनेंगे 6, सर इनसे 3, 4, ठीक है, इससे कितने बनेंगे 5, इससे कितने बनेंगे 6, अब इस ब कौन जोडेगा भई, इन सब को कौन जोडेग कितन है उसके दाफा फॉर्ट वाले कितने हैं एक दो तेन चार सब फोर फोर जारा 16 है 5 व एक दो थीशन फंतरे चाहिए जाएक सुटोटो चर्सपान ऑप सब्सक्राइग करना सबया करना है अरह करना है और ते हो 55 वह जाएगा और 55 यह कितना हो जाएगा 55 वह जाए राइट 55 में इस फॉर को एड कर देंगे यह बन जाएगा क्या हमारा 59 आंसर पाइन आट इनमर ओव स्क्वाइर यह आपको बताना है टोटल नमबर और रेक्टेंगल यह आपको बताना है यह मैं आपको देता हूं वर्क ठीक है तो कैसा रहा आज कर सेशन और तो कोई कोशन नहीं नहीं तो यहीं था हमारे इस सेशन के अंदर कैसी रही आज की किलास मेरे को सभी लोग बताएंगे कमेंट सेशन और क्या आपने कुछ नया सीखा अगर आपने कुछ नया सीखा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरू करना मैं ऐसी वीडियो बनाता रहोंगा आपके लिए नहीं नहीं है टाइप के ट्रिक्स आपके लिए लाता रहां गा एससी के इंदर ट्रिक्स बहुत चलती है क्योंकि रीजनिग में हमें बहुत जल्दी-जल्दी attempt करना होता है बहुत सारे कोशनों को attempt करना होता है यानि कि almost सारे ही करने होते हैं और यह चीज़े सिर्फ ट्रिक्स एससी में चलती है banking की जो reasoning होती है उसका level थोड़ा और hard होता है उसमें यह सारी चीज़े नहीं आती उसमें sitting arrangement और puzzle जादा आती है अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना study IQ बैंक नससी आपके लिए ऐसा content लाता रहता है तो सभी लोगों के साथ यह चीज़ बताना सभी को अपने दोस्तों को शेर करना यह बात और यह वीडियो को जरूर शेर करना यार है ना तो आज के लिए मैं लिए तो विदा आप से तब तक खुछ रहे मुश्कराते रहे और देखते रहे study IQ बैंक नससी जाहें दोस्तों study IQ bank and ssc शुरूआत से सभलता तक